हेलो स्टूडेंट्स, आज हम देखेंगे <clears throat> हिंदी चैप्टर नंबर सिक्स ऐ सखी। ये मुकरिया है। तो मुकरिया होता क्या है? यह एक लोक प्रचलित पहेलियों का ही एक रूप है। पहेलियाँ मतलब रिडल्स, पहेलियाँ मतलब क्या? रिडल्स। ये रिडल्स का एक रूप है जिसका लक्ष्य मनोरंजन के साथ साथ बुद्धि चातुर्य की परीक्षा लेना भी होता है। मतलब इससे एंटरटेनमेंट तो होता ही है, हमारा मनोरंजन होता है, टाइम पास भी होता है, और हमारा आईक्यू लेवल क्या है, उस आईक्यू लेवल की टेस्ट भी होती है। बुद्धि चातुर्य, बुद्धि चातुर्य मतलब तुम्हारा दिमाग कितना काम करता है, तुम्हें कितनी बुद्धि है, समझ में। तो ऐसे बोलते हैं ना कि एंटरटेनमेंट के एंटरटेनमेंट के साथ साथ पढ़ाई भी और नॉलेज भी बढ़ता है। तो ऐसे मुकरिया है, पहेलिया है। इसको लिखा है अमीर खुसरो ने। इन मुकरियों में, मुकरियों के माध्यम से अपनी विशेष शैली, उनकी एक लिखने की खास शैली है, शैली मतलब स्टाइल है, उस स्टाइल में उन्हें पहेलियाँ और उसके साथ साथ उसके उत्तर भी दिए हैं। मतलब रिडल्स भी है और उसके आंसर भी उन्होंने दिए हैं। सो लेट्स स्टार्ट. ऐ सखी, देखो यहाँ पे क्या बताया। रात समय वह मेरे आवे, भोर भय वह घरी उठ जावे। यह अचरज है सबसे न्यारा, ऐ सखी साजन ना सखी तारा। मतलब देखो यहाँ पे जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन के दो आंसर हो सकते हैं, एक ही क्वेश्चन के दो अलग अलग आंसर हो सकते हैं, लेकिन सामने वाले को क्या कहना है, देखो क्या बताए। रात समय वह मेरे आवे, मतलब रात के समय, जब रात का समय होता है तो वो मेरे घर, मेरे पास आता है। मेरे आवे मतलब मेरे पास आता है। भोर भय, भोर मतलब सुबह, भोर मतलब सुबह, भोर भय वह घरे उठी जावे, जैसे सुबह होती है तो उठकर अपने घर चला जाता है। ओके, क्या कहा है कि रात के समय मेरे पास आता है, ओके, और सुबह होते हुए अपने घर चला जाता है। यह अचरज है सबसे न्यारा, यह आश्चर्य की बात है, लेकिन यह सबसे न्यारी बात है। ये जो आश्चर्य, आश्चर्य सबसे न्यारा है। तो सामने वाले कहते हैं ऐसा कि साजन, साजन मतलब कौन? बॉयफ्रेंड। ओके, साजन मतलब क्या? अपना जो प्रियतम होता है वो। तो वो कहते कौन प्रियतम तुम्हारा जो रात को आता है, सुबह उठकर चला जाता है, और ये आश्चर्य की बात है, सबसे न्यारा है। तो वो कहती है ना सकी तारा, मतलब हर बार साजन ही हो सकता है, ज़रूरी नहीं है। तो उसने तारा, तारा मतलब स्टार्स होते हैं ना, उसके बारे में उसने बताया। रात को स्टार्स आते हैं, सुबह होते क्या होते वो कहीं पे निकल जाते, अपने घर निकल जाते हैं। तो ये आश्चर्य की बात है ना, रात में इतने सारे दिखाई देते हैं और सुबह नहीं होते। तो सामने वाले उसकी फ्रेंड को लगती है कि सखी साजन, तो बोलते नहीं तारा। ओके, वह आवे तब शादी होय, उस दिन दूजा और न कोया, मीठे लागे वाके बोल, ऐ सखी साजन ना सके ढोल। देखो क्या बताए, वह आवे तब शादी होए, मतलब वो जब आते तो शादी होती है, समझ में ना। ओके, उस दिन दूजा और न कोए, और उस दिन उसके अलावा किसी और की आवाज़ या कोई और अच्छा लगता ही नहीं है। मीठे लागे वाके बोल, वाके मतलब उनके, उनके बोल जो है उनके बोल मीठे लगते हैं। तो कहती है ऐ सखी साजन, हमेशा वो साजन ही कहते, ना सखी ढोल। देखो क्या होता है, शादी में ढोल बजते हैं, राइट, और जिसकी शादी है उसको शादी के दिन ढोल के अलावा और कोई दिखता ही नहीं है, ढोल के आवाज़ के अलावा और कोई, उस दिन दूजा और न कोई, ढोल के अलावा फिर उनको कोई अच्छा नहीं लगता। और ढोल के बोल मतलब ढोल बजता है, उसकी जो आवाज़ है वो आवाज़ को मीठी लगती है, क्यों? क्योंकि उसकी शादी में ढोल बज रहे हैं। ओके, तो उसकी फ्रेंड कहती है ऐ सखी साजन, तो कहती है ना सके ढोल, मतलब शादी में ढोल बजता है। ओके, तो ढोल के बारे, ढोल के बारे में यहाँ पे बताया है। जब मांगू तब जल भरी लावे, मेरे मन की तपन बुझावे। जब मांगू तब जल भरी लावे, जब मैं मांगती हूँ, जब भी मैं प्यासी होती तो जल भर कर लेकर आता है, और मेरे मन की तपन, मेरे मन की जो आग है उस आग को बुझाने का काम करता है। कि जब मैं मांगती हूँ तब जल भर के लाता है और मेरे मन की प्यास बुझाता है। देखो वर्ड्स कैसे, मेरे मन की प्यास बुझाता है। मन का भारी है, तन का छोटा है। उसका मन बहुत बड़ा है लेकिन उसका तन बहुत छोटा है, मतलब बौना है। बौना मतलब बोलते हैं ना, हाइट में कम है। तो कहती है ऐसा कि साजन, मतलब साजन ही पानी भर के लेके आएगा, उसके मन की प्यास तो साजन ही बुझाएगा ना। मन का भारी और तन का छोटा हो सकता है। ना सकी लोटा, तन का मन का भारी तन का छोटा। ऐसा कि साजन, तो बोलते साजन नहीं लोटा, लोटे में पानी भर के लाते हैं और वही पानी जो होता है, पानी पीने से मन की प्यास जो होती है प्यास भी बुझ जाती है। ओके, और मन का बड़ा मतलब इतना बड़ा होता है कि पानी भरकर लेके आता है, किसी की प्यास बुझाता है, लेकिन तन का कैसा होता है, छोटा होता है। ओके, बेर बेर सोवत ही जगावे, ना जागो तो काटे खावे। क्या कहा है, बेर बेर, बेर बेर मतलब बार बार, सोवत ही मतलब मैं सोई हूँ, जगावे, मैं सोई हूँ तो बार बार आके मुझे जगाता है। ना जागो तो काटे खावे, अगर मैं नहीं जागती हूँ तो मुझे काटता है।
ओके, व्याकुल हुई मैं हक्की बक्की, मैं हैरान हो गई उससे, हक्की बक्की आश्चर्यचकित हैरान सी हो गई। ऐ सखी साजन ना सकी मक्खी। ओके, कभी कभी दोपहर के टाइम में जैसे रात में मच्छर होती है कि मच्छर हमें सोने नहीं देती है, काटती रहती है। ओके, और फिर हम लोग हैरान हो जाते हैं। दिन में मक्खियाँ होती है, हम सोते हैं तो हमारे आसपास ना, हमारे मुंह के आसपास, हमारे कान के आसपास आके वो मंडराती रहती है, समझ में ना। तो उसी तरह से उसने कहा कि बार बार सोती हूँ तो बार बार जगाते जगाता है, अब मैं नहीं जागता हूँ तो मुझे काटता है, जैसे मच्छर भी काटती है। आश्चर्यचकित और मैं व्याकुल होकर मैंने आश्चर्यचकित देखा वो साजन ने, वो कौन थी? मक्खी। व्याकुल हुई मैं हक्की बक्की, ऐ सखी साजन ना सखी मक्खी। अति सुरंग है रंग रंगीलो, अति सुरंग, सुरंग मतलब अच्छा रंग, यहाँ पे सुरंग, यहाँ पे क्या है? सुरंग, सुरंग मतलब अच्छा रंग। अति सुरंग है रंग रंगीलो, बहुत ही खूबसूरत रंग से रंगा हुआ है। है गुणवंत बहुत चटकीलो, बहुत गुणवंत है, बहुत ज्ञानी है, बहुत ही चटकीलो मतलब बातें करता है। है गुणवंत बहुत चटकीलो। राम भजन बिन कभी न सोता, बिना राम का भजन के कभी सोता ही नहीं है। क्या कहे देखो, बहुत ही सुरंग, बहुत अच्छा रंग है उसका, रंगों से भरा हुआ है, रंग रंगीला है, बहुत गुणवंत है, चटकीला है, बहुत बातें भी करता है। रात को राम का भजन किए बे वो सोता ही नहीं है। क्यों सकी साजन ना सकी तोता। ओके, क्या कहा उसने कि कौन ये तुम्हारा साजन है? तो कहते नहीं नहीं साजन नहीं, कौन है? तोता है। तुम्हें पता है तोता, पैरट, उसको अगर हम लोग सिखाएंगे, बोलना सिखाएंगे तो पैरट बात भी करता है। ओके, तो इसलिए उसने पैरट के मतलब तोते के बारे में कहा है कि उसका रंग भी बहुत अच्छा है, रंग रंगीला है, बहुत ही गुणवंत भी है, बहुत अच्छे गुण होते हैं उसके अंदर, और राम भजन गाकर ही सोता है। अर्धनिशा वह आवे भौन, सुंदरता बरने कवि कौन। अर्धनिशा, अर्धनिशा मतलब आधी रात, अर्धनिशा मतलब आधी रात। अर्धनिशा वह आए भौन, भौन मतलब भुवन, भुवन मतलब घर। अर्धनिशा वह आए भौन, आधी रात को वो घर पर आता है। सुंदरता बरने कवि कौन, और इतना सुंदर है, इतना सुंदर है कि कोई भी कवि उसकी सुंदरता के बारे में मतलब बोलते हैं ना, लिखते लिखते थक जाते हैं, इतना वो खूबसूरत है। सुंदरता बरने कवि कौन, कौन सा कवि है जिसने इसकी सुंदरता के बारे में लिखा नहीं है? कौन इसकी सुंदर, कौन सा ऐसा कवि है जो इसकी सुंदरता को बयां नहीं कर सकता?
ओके, कौन सा ऐसा कवि है जिसने इसकी सुंदरता के ऊपर अपनी कविताएं नहीं लिखी है? ओके, निरखत ही मन भयो आनंद, उसकी जो निरखत मन के अंदर क्या होता है, जैसे उसको देखती हो तो मन के अंदर आनंद आ जाता है। निरखत ही मन भयो आनंद, जैसे ही नज़र के सामने आता है तो मन आनंद से भर उठता है, बहुत खुशी मिलती है। क्यों सके साजन ना सके चंद, चंद मतलब चांद, चंद मतलब चांद, जैसे आधी रात होने पर चांद आता है। भुवन, भुवन मतलब क्या, विंडो से वो दिखाई देता है। ओके, और कवि जो है चांद के ऊपर बहुत सारे कविताओं ने, कवियों ने कविताएं लिखी है उसकी सुंदरता के ऊपर, समझ में आया। और जैसे उसकी निखरत मतलब जैसे वो उसकी जो रोशनी है, ओके, उसकी जो सुंदरता है, उस सुंदरता, उसकी जो निखार है, वो निखार देखकर क्या होता है, मन में आनंद आ जाता है। शोभा सदा बढ़ावन हारा, अखियों ने छीन होतन न्यारा, आखिन से छीन होतन न्यारा। आठ पहर मेरो मन मनोरंजन, ऐ सखी साजन ना सखी अंजन। शोभा सदा बढ़ावन हारा, हमेशा क्या कहता है, मेरी शोभा बढ़ाता है। ओके, मेरी शोभा बढ़ाने में हमेशा काम आता है। आखिन से छिन होता न न्यारा, आंखों से कितना भी छीनो, आंखों से वो, आंखों से उसको छीन कर हम लोग न्यारा अलग नहीं कर सकते। क्या होता है, आंखों से उसको हम लोग अलग नहीं कर सकते, या आंखों से अलग होता ही नहीं है। आठ पहर मेरो मनोरंजन, आठों प्रहर मतलब twenty four hours, twenty four hours में मेरे मन का मनोरंजन करता है। आठ पहर मेरो मनोरंजन, क्यों सके साजन ना सके अंजन। अंजन मतलब काजल, जब हम लोग आंखों में काजल लगाते हैं ना, ओके, तो देखो तो ना बचपन में तुमने देखा होगा छोटे बच्चों को काजल लगाते हैं, उसके साथ साथ बड़े होने के बाद वही काजल थोड़ा आईलाइनर वगैरह लगाते हो ना, वो तो काजल ही तो होता है। तो काजल लगाने से तुम्हारी आंखें जो है, स्पेशली गर्ल्स, गर्ल्स काजल लगाती है, तो गर्ल्स की जो आंखें होती है वो आंखें उससे और खूबसूरत लगती है, राइट। सो इसलिए कहा है। और आंखों से भी उसको तो दूर भी नहीं कर सकते, आंखों में एक बार लग गया तो उसको मतलब जब धोते हैं वो तभी वो निकल जाता है। और आठों प्रहर तुम्हारे साथ में रहता है। तो उसने कहा क्यों सके साजन ना सके अंजन। जीवन सब जग जासो कहे, वा बिनु नेक न धीरज रहे। हरे छिनक में हिया का पीर, क्यों सकी साजन ना सके नीर। जीवन सब जगह जासो कहे, जिसे सब अपना जीवन कहते हैं। जीवन सब जगह जासो, जासो मतलब जिसे, जासो मतलब जिसे, जिसे पूरी दुनिया अपना जीवन मानती है। वा बिनु नेक न धीरज रहे, अगर वो नहीं मिलता है तो इंसान का धैर्य छूट जाता है। अगर तुम्हें दो दिन खाना अगर नहीं मिलता है, एक दिन अगर तुम्हें खाना नहीं मिलेगा तो चलेगा, लेकिन एक दिन तुम बिना पानी पिए रह सकते हो क्या?
नहीं रह सकते। मतलब सुबह जब हम लोग उठते हैं वहाँ से लेकर रात के सोने तक हर एक मिनट, हर एक पल पर हमें पानी की ज़रूरत होती है। इतना पानी हमारे लाइफ में इम्पॉर्टेंट है। तो पानी अगर नहीं मिला तो हम लोग अपना धीरज खो बैठते हैं। हर एक छिनक में ही के पीरा, हर एक छिनक, हर एक जो प्यासा है उसकी प्यास कौन बुझाता है? ये हर एक छिनक की हीरे की पीरा। हीरे की पीरा मतलब मन का प्यारा। हर एक छिनक मतलब क्या, जो हर एक जो प्यासा है उसके मन का प्यारा है। क्यों सके साजन ना सके नीर, जो भी प्यासा है उसके मन का प्यार, प्यारा कौन है? पानी है। बिना आए सब ही सुख भूले, आए ते अंग अंग सब फूले। सीरा भई लगावत छाती, क्यों सके साजन ना सकी पाती। बिना आए सब ही सुख भूले, मतलब पाती, पाती मतलब यहाँ पे पत्र, लेटर। क्या कहा है? बिना आए सब ही सुख भूले, जब ये नहीं आते, रिसीव नहीं होते, मतलब जैसे किसी ने भेजा नहीं है तो हम सब सुख भूल जाते हैं। आए ते अंग अंग फूल जाए, और जब आता है तो हमारा क्या होता है, अंग अंग फूल जाता है, मतलब हम बहुत खुश हो जाते हैं। <clears throat> हमारे रोंगटे जो है, हर एक रोंगटा जो क्या होता है, खुशी से भर जाता है। सीरा भई लगावत छाती, के सीता जो होती है, सीता, सीता ने भी इसको क्या कहता है, छाती से लगाया था। सीरा भई लगावत छाती, क्यों सकी साजन ना सकी पाती। पाती मतलब पत्र। ओके, क्या कहा है यहाँ पे, मतलब पत्र जो होता है, जैसे कि, अ, तुम गांव में रहते हो और तुम्हारे चाहने वाले कहीं दूर है, तो जब तक वो लेटर नहीं भेजते तब तक तुम ना, एक टाइम होता है ना, हर महीने इस डेट को लेटर आना ही आना है, तो उस डेट पे वो लेटर आता नहीं है। तो उस डेट पे अगर वो लेटर नहीं आता है तो हम हैरान हो जाते हैं और सारे सुख हम लोग भूल जाते हैं। लेकिन वही लेटर जब हमारे हाथ में आता है तो उसे देखकर हम लोग क्या होते हैं, बहुत खुश हो जाते हैं। ओके, हमारे हर एक, है ना, रोम रोम हमारा क्या होता है, पुलकित हो उठता है, मतलब हम लोग बहुत खुश हो जाते हैं। सीरा भई लगावत छाती, ओके, सीता ने भी जब पत्र पाया था तो उसने क्या किया था, उसको प्यार से सीने से लगाया था। ओके, क्यों सखी साजन ना सखी पाती, क्या है वो, पाती मतलब पत्र है। उसने कहा कौन है वो, साजन है, तो उसने कहा नहीं, कौन है वो, पत्र है। ओके, इस तरह से कुछ पहेलियाँ जिनको मुकरिया का है वो पहेलियाँ यहाँ पे अमीर खुसरो ने दी है और उसके आंसर भी उनके साथ साथ दिए हुए हैं। Okay, thank you.